नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं अदानी पावर के स्टॉक के बारे में। ये खबरों में आ गया है कल से, जब से खबर आई है कि रिलायंस मोटा भाई मुकेश अंबानी जी अदानी पावर में निवेश करने जा रहे हैं, और इसकी डिटेल वीडियो में ऑलरेडी आप सभी के साथ डिस्कस कर चुका हूं कि अदानी पावर की होली ऑन सब्सिडरी कंपनी है एक MEL, महान एनर्जी एंड लिमिटेड करके, जिसमें निवेश हुआ है, PPA हुआ है, पा-, परचेजिंग पावर एग्रीमेंट साइन हुआ है 20 इयर्स का, जहां पे 26% का उन्होंने स्टेक लिया है, जिसकी वैल्यू है 50 करोड़ रुपए। जो MEL है वो 2800 मेगावाट का ऑपरेटिंग कैपेसिटी लेके आएगी, आ, around I think financial year 2030 तक लिखा था या इवेंचुअली लिखा था एट द एंड, अभी मैं इसको कंफर्म नहीं कर पाऊंगा, मैं भूल रहा हूं, बट ये सारी डिटेल्स थी। और 500 मेगावाट का उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है रिलायंस के साथ। अब इसका कितना इंपैक्ट अदानी ग्रुप के स्टॉक पे पड़ेगा, अदानी पावर पे पड़ेगा, और क्या इसके चलते अदानी पावर का शेयर भागेगा, लेना चाहिए, तो यहां मैं आपको क्लियर कर दूं, इसके चलते भागेगा नहीं भागेगा किसी को नहीं पता, लेकिन ये शेयर भागेगा ये मैं कह सकता हूं। इस शेयर में अगर आपकी पोजीशन है डेफिनेटली बने रहिए, नहीं है बना सकते हो। 500, 510, 516 ये खोने के लिए यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं है आप सभी के पास। अगर मैं इसके फाइनेंशियल टर्म्स पे आके आप सभी के साथ बात करूं तो वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। 533 रुपए पे इसकी क्लोजिंग आई है। मैंने कल भी वीडियो बनाई थी जब 516 पे था, कल या परसों बनाई थी मैंने, जब मैंने कहा था आप कहते हो कि आप सिर्फ ये बोलते हो होल्ड करो, फ्रेश बाइंग के लिए बोलते ही नहीं हो, जब मैंने कहा था कि ये मौका है लेने का, जब आखिरी के आधे घंटे में बड़े एक्शन हुए थे पूरे अदानी ग्रुप में, गिरावट आई थी, इसमें भी आई थी, 548 का आई था, 516 पे क्लोजिंग थी, तो आपसे कहा था कि भैया खरीद सकते हो आप, करंट भाव से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि 516 रुपए पे खोने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। इस कंपनी का करंटली 60 रुपीस का अर्निंग पर शेयर है। सिंपल टर्म्स में बोला जाए कि एक शेयर पे कंपनी 60 रुपए बना रही है। जितने भी शेयर बाजार में लिस्टेड शेयर्स हैं अदानी पावर के, एक शेयर पे 60 रुपए की कमाई कर रही है कंपनी पूरे 12 महीने में। अर्निंग पर शेयर 12 महीने का देखोगे, बीते 12 महीने, तो वो है 60 रुपए का। और शेयर का प्राइस अभी 530, 533, 516 पे थो-, थोड़े दिन पहले था, 2 दिन पहले, यानी कि कंपनी 8 टाइम्स के पीई पे ट्रेड कर रही है केवल। और इसका अर्निंग पर शेयर इतनी तेज रफ्तार से भाग रहा है कि अगर ये कोई सस्टेनेबल कंपनी होती ना तो इसके वैल्यूएशन होते 50-100 के, ठीक है, लेकिन क्योंकि इसका प्रॉफिट अभी स्टार्ट हुआ है और काफी वॉलेटाइल है, इसलिए इसके वैल्यूएशंस बहुत सस्ते हैं। लेकिन जैसे ही इसका प्रॉफिट सेटल हो गया ना, वो हो सकता है 2 क्वार्टर हो, 4 क्वार्टर हो या एक पूरे 2 साल हो जाए, ये सेटल हो गया तो स्टॉक का प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ने लगेगा, क्योंकि मार्केट को पता चल जाएगा भैया प्रॉफिट हो गया सेटल, अब इसके वैल्यूएशन देना करो महंगे शुरू। तो ये अगर 15-20 के पीई पे पहुंचा तो यहां से ये डबलर हो सकता है। अगर मैं इसके वैल्यूएशंस की बात करूं, जैसा कि मैं भी आपके साथ बता रहा था, सिक्सटी रुपीज का अर्निंग पर शेयर है, तो उसी को मैं आपके साथ अगर डिटेल में डिस्कस करूं तो लास्ट फाइनेंशियल ईयर में जो था वो सत्ताईस का था, डबल से ज्यादा हो गया। अगर मैं इसी तरीके से भी ले जाऊं, अगर ये साठ रुपए से डबल नहीं केवल पचास परसेंट भी ग्रो हो जाए, नब्बे रुपए का आ जाए, तो नब्बे के हिसाब से पता है कितना होता है स्टॉक का भाव? आप मतलब सोचो, दस का पीई मिल गया तो सीधे सीधे नाइनटी इंटू टेन, नौ सौ रुपए। अभी मैं इससे भी सिंपल मेथड आपके साथ शेयर करूं तो कंपनी का लास्ट क्वार्टर का सत्ताईस सौ करोड़ का मुनाफा है। अब इस क्वार्टर में कितना मुनाफा आएगा देखने वाली बात होगी, क्योंकि बीते चार क्वार्टर का इंक्लूड करोगे तो बहुत हाई लेवल का मुनाफा है, ये मान के चलो। अगर पांच हजार दो सौ करोड़ से कम का मुनाफा बनाना तो फिर इसका अर्निंग पर शेयर घटेगा, ये आप ध्यान से समझिए मेरी बात को। अगर कंपनी ने मुनाफा करा चार हजार करोड़ का पेस मार्च क्वार्टर में, तो आपको तो लगेगा सत्ताईस सौ करोड़ से बढ़कर चार हजार करोड़ है, लेकिन बीते चार महीने का आप काउंट करोगे तो अभी के हिसाब से कम हो जाएगा, क्योंकि बीते चार महीने क्या है, बीते चार क्वार्टर माफ कीजिएगा, मार्च है, जून है, सितंबर है, दिसंबर है। अब ये मार्च आएगा तो प्रीवियस मार्च चला जाएगा, और प्रीवियस मार्च का जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट है पांच हजार दो सौ करोड़ का, तो वो पांच हजार दो सौ करोड़ निकलेगा बाहर और अभी का आएगा अंदर, तो अभी के चार क्वार्टर का प्रॉफिट आपका कम रह जाएगा करंटली के हिसाब से, तो अर्निंग पर शेयर घटेगा। तो ये क्वार्टर में मुनाफा पांच हजार दो सौ करोड़ से ज्यादा आना चाहिए अर्निंग पर शेयर बढ़ने के लिए, बट ये अभी की बात है, इवेंचुअली तो आपका प्रॉफिट ऊपर जाएगा, इस क्वार्टर नहीं जाएगा, अगले जाएगा, अगले से अगले जाएगा। तो अभी आप लेने जा रहे हो तो डेफिनेटली व्यू थोड़ा सा बड़ा रखना, और नहीं लेने जा रहे हो तो इस क्वार्टर के रिजल्ट्स का वेट करो, क्योंकि इस बार के नंबर पांच हजार दो सौ करोड़ से प्रॉफिट ऊपर नहीं आया तो फिर नीचे रह जाएगा स्टॉक का प्राइस। ये मैंने डिटेल्स दिए हैं, ये ऐसे ही होता है जैसे आपको तीन चार चीजों चार महीनों का काउंट करना है, तो वो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल हो गए अभी, तो इन चार महीने का हो गया। अब मई आ जाएगा, मई खत्म हो जाएगा तो चार महीने क्या हो जाएंगे, मई हो जाएगा आपका, अप्रैल हो जाएगा, मार्च हो जाएगा, फरवरी हो जाएगा, जनवरी हट जाएगा। तो इसी तरीके से बीते चार क्वार्टर में अभी तो बड़ा मुनाफा दिख रहा है, क्योंकि मार्च में आपका पांच हजार दो सौ करोड़ था, जून में आपका आठ आठ सौ करोड़ था, सितंबर में साढ़े छह हजार करोड़ था, और अभी आपका सत्ताईस सौ करोड़ है। समझ रहे हो? तो प्रीवियस महंगा वाला बाहर जाएगा, सस्ता वाला अंदर आएगा, तो वो ऑटोमेटिकली कम होगा अर्निंग पर शेयर। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं थोड़ा वेट भी कर सकते हो आप, अदरवाइज यहां पे आपको होल्ड करना है, ये तो क्लियर कट रहा है। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.